हाय दोस्तों, मैं मनोज सर, सामान्य ज्ञान जीके। तो देखिए दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो ईंधन है। ईंधन क्या होता है कि वह पदार्थ जो हवा में जलकर बगैर आवश्यक उत्पाद की ऊष्मा उत्पन्न करता है, ईंधन कहलाता है। अच्छे ईंधन के लिए निम्नलिखित गुण होने चाहिए। पहला है कि वह सस्ता एवं आसानी उपलब्ध होना चाहिए। दूसरा है उसका ऊष्मीय मान उच्च होना चाहिए। तीसरा, जलने के बाद उससे अधिक मात्रा में अवशिष्ट पदार्थ नहीं बचना चाहिए। जलने के दौरान या बाद कोई हानिकारक पदार्थ नहीं उत्पन्न होना चाहिए। उसका जमाव परिवहन आसान होना चाहिए। उसका जलना नियंत्रित होना चाहिए। उसका प्रज्वलन निम्न होना चाहिए। अगला देखिए, जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ जलना शुरू होता है उसे उस पदार्थ का प्रज्वलन या ज्वलन ताप कहते हैं। अगला देखिए, ईंधन का ऊष्मीय मान। किसी ईंधन का ऊष्मीय मान या ऊष्मा की वह मात्रा है जो ईंधन के एक ग्राम वायु या ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने के पश्चात प्राप्त होती है। किसी अच्छी ईंधन का ऊष्मीय मान अधिक होना चाहिए। सभी ईंधनों में हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है, परंतु सुरक्षित भंडारण की सुविधा नहीं होने के कारण उपयोग आमतौर पे नहीं किया जाता है। हाइड्रोजन का उपयोग राकेट ईंधन के रूप में तथा उच्च ताप पर उत्पन्न करने वाले ज्वलकों में किया जाता है। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। अगला देखिए, अप, अप, अस्फोटक या ऑक्टेन संख्या। कुछ ईंधन ऐसे होते हैं जिनका वायु मिश्रण का इंजनों की सिलेंडर में ज्वलन समय के पहले हो जाता है, जिसे ऊष्मा पूर्णतः कार्य में परिवर्तित न होकर धात्विक ध्वनि उत्पन्न करने में नष्ट हो जाती है। यही धात्विक ध्वनि स्फोटक कहलाती है। अगला देखिए, ऐसे ईंधन जिसका स्फोटक अधिक होता है उपयोग के लिए उचित नहीं माने जाते हैं। स्फोटक कम करने के लिए ऐसे ईंधनों में स्फोटक रोधी यौगिक मिला दिए जाते हैं, जिससे इनका स्फोटक कम हो जाता है। सबसे अच्छा स्फोटक यौगिक टेट्राएथिल लेड स्फोटक को ऑक्टेन संख्या के द्वारा व्यक्त किया जाता है। किसी ईंधन या जिसकी ऑक्टेन संख्या जितनी अधिक होती है का स्फोटक उतना ही कम होता है तथा वह उतना ही ईंधन माना जाता है। ईंधन का वर्गीकरण भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधन को निम्न प्रकार बांटा गया है। अगला देखिए, कोयला। कार्बन की मात्रा के आधार पर कोयला चार प्रकार के होते हैं। पीट कोयला, इसमें कार्बन की मात्रा 50% से 60% तक होती है। इसे जलाने पर अधिक राख एवं धुआं निकलता है। यह सबसे निम्न कोटि का कोयला है। लिग्नाइट कोयला क्या है? कोयला, इसमें कार्बन की मात्रा पैंसठ परसेंट से सत्तर परसेंट तक होती है। इसका रंग भूरा होता है। इसमें जलवाष्प की मात्रा अधिक होती है। बिटुमिनस कोयला क्या है? इसे मुलायम कोयला भी कहा जाता है और इसका उपयोग घरेलू कार्यों में होता है। इसमें कार्बन की मात्रा सत्तर से पचासी परसेंट तक होती है। एंथ्रासाइट कोयला यह कोयले की सबसे उत्तम कोटि है और इसमें कार्बन की मात्रा पचासी परसेंट से अधिक है। द्रव ईंधन क्या है? पेट्रोल, डीजल, किरासन तेल, अल्कोहल, स्प्रिट सभी द्रव के ईंधन के उदाहरण हैं। गैसीय ईंधन देखिए, प्राकृतिक गैस या पेट्रोलियम कुआँ से निकलती है। इसमें पंचानवे परसेंट हाइड्रोकार्बन होता है, जिसमें अस्सी परसेंट मीथेन होता है।
और घरों में प्रयुक्त होने वाली द्रवित प्राकृतिक गैस को एलपीजी कहते हैं और यह ब्यूटेन प्रोपेन का मिश्रण होता है जिसे उच्च दाब पर द्रवित करके सिलेंडरों में भर लिया जाता है। अगला देखिए दोस्तों, एलपीजी एलपीजी अत्यधिक ज्वलनशील होती है, अतः इससे होने वाली दुर्घटना से बचने के लिए सल्फर के यौगिक को मिला दिए मिला देते हैं ताकि इसे रिसाव को इसकी गंध से पहले पहचान लिया जाता है। अगला देखिए, जीवाश्म ईंधनों में स्वच्छता ईंधन प्राकृतिक गैस ही है। गोबर गैस क्या है? गीले गोबर के सड़ अरे सड़ने पर ज्वलनशील मीथेन गैस बनती है जो वायु की उपस्थिति में सुगमता से जलती है। गोबर गैस संयंत्र में शेष रह पदार्थों का उपयोग कार्बनिक खाद्य के रूप में किया जाता है। प्रोड्यूसर गैस क्या है? यह गैस लाल तप्त कोक पर वायु प्रवाहित करके बनाई जाती है। इसमें मुख्यतः कार्बन मोनोऑक्साइड ईंधन का काम करता है। इसमें सत्तर परसेंट नाइट्रोजन, पच्चीस परसेंट कार्बन मोनोऑक्साइड, चार परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड रहता है। इसका ऊष्मीय मान कितना होता है? ग्यारह सौ से सत्रह सौ पचास के जी होता है। कांच एवं इस्पात उद्योग में इसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। अगला देखिए, जल गैस। इसमें हाइड्रोजन उनचास परसेंट, कार्बन मोनोऑक्साइड पैंतालीस percent, carbon dioxide four point five percent होता है। रक्त रक्त तप्त कार्बन पर जलवाष्प प्रवाहित करने पर जल गैस प्राप्त होता है। इसे अंगार गैस भी कहते हैं। इसका ऊष्मीय मान पचासी सौ से अट्ठासी सौ के सी एल के जी होता है। इसका उपयोग हाइड्रोजन अल्कोहल के निर्माण अपचायक के रूप में होता है। कोल गैस क्या है? यह कोयले की भंजक आसवन से बनाया जाता है। यह रंगीन तीक्ष्ण गंध वाली गैस है। यह वायु के साथ विस्फोटक मिश्रण बनाती है। इसमें चौवन परसेंट हाइड्रोजन, पैंतीस परसेंट मीथेन, ग्यारह परसेंट कार्बन मोनोऑक्साइड, पाँच परसेंट हाइड्रोकार्बन, तीन परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड होता है। और ईंधन का ऊष्मीय मान उसकी कोटि का निर्धारण करता है। एल्कोहल को जब पेट्रोल में मिला दिया जाता है तो उसे पावर एल्कोहल कहते हैं, जो ऊर्जा का एक वैकल्पिक स्रोत है। सिगरेट लाइटर में ब्यूटेन का प्रयोग किया जाता है। द्रव हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का पहला प्रयोग रॉकेट के ईंधन में के रूप में किया जाता है। प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की द्रवित में हाइड्रोजन सर्वोत्तम होता है। अगला देखिए, धातु ऐसे तत्व जो इलेक्ट्रॉन को त्याग कर धनायन प्रदान करते हैं धातु कहलाते हैं। धातुएं सामान्यतः चमकदार और आघातवर्ध तन्य होती है। अगला देखिए, धातुएं ऊष्मा में विद्युत की सुचालक है होती है और चांदी विद्युत का सर्वश्रेष्ठ सुचालक है। धातुओं में विद्युत चालकता घटते क्रम में होती है। चांदी है, तांबा है, एल्युमिनियम है, टंगस्टन है। सीसा की ऊष्मीय एवं विद्युत चालकता सबसे कम होती है। धातुओं की ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है। अपवाद क्रोमियम ऑक्साइड की प्रकृति अम्लीय होती है। A L Z N P B oxide उभयधर्मी होती है। धातुएं तनुए अम्लों से हाइड्रोजन विस्थापित करती है। तांबा तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अपक्रिया करती है। सबसे हल्की धातु लिथियम है, सबसे भारी धातु ओस्मियम है, सबसे कठोर धातु क्रोमियम है। अगला देखिए, पृथ्वी की भूप्रपर्टी धातुओं का मुख्य स्रोत क्या है? भूपर्टी में मिलने वाली धातुओं में एल्युमिनियम सात परसेंट, लोहा चार परसेंट एवं कैल्शियम तीन परसेंट प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान पर है। खनिज देखिए, भूप्रपर्टी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व के यौगिक को खनिज कहते हैं। अयस्क देखिए, वे खनिज जिनमें धातुओं को सुगमतापूर्वक तथा लाभकारी रूप से निष्कर्षित किया जाता है अयस्क कहलाता है। अगला देखिए, धातुकर्म अयस्कों से धातुओं के निष्कर्षण तथा परिकर्षण से सम्मिलित विभिन्न प्रक्रमों को धातुकर्म कहते हैं। गैस अयस्क में मिलने अशुद्ध को गैंग कहते हैं। फ्लक्स क्या है? अयस्क में मिले गैंग को हटाने के लिए बाहर से मिलाए गए पदार्थ को फ्लक्स कहते हैं। धातुमल क्या है? गैंग फ्लक्स के मिलने से बने पदार्थ धातुमल कहलाता है। निस्तापन, इस प्रक्रिया में धातु के अयस्क को उसके द्रवणांक नीचे ताप पर गर्म करते हैं ताकि अयस्क में मिलने वाले वाष्प वाष्पशील अशुद्धियां दूर हो जाती है। भर्जन क्या है? इस प्रक्रिया में धातु के अयस्क को गर्म हवा की उपस्थिति में उसके द्रवणांक के नीचे द्रवांक से नीचे के ताप पर गर्म करते हैं ताकि इसमें मिलने वाली अशुद्धियां ऑक्सीकृत हो जाती है। स्मेल्टिंग क्या है? इस प्रक्रिया में धातु कोक फ्लक्स की उपस्थिति में उसके द्रवणांक से ऊपर ताप पर गर्म करती है जिससे शुद्ध धातु प्राप्त होती है। सक्रियता श्रेणी, सक्रियता श्रेणी की वह सूची है सूची है जिसमें धातुओं की क्रियाशीलता को अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। कार्बोनेट अयस्क निस्तापन द्वारा धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। सल्फर अयस्क को भर्जन अथवा द्वारा धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। धातु ऑक्साइडों को कार्बनिक एल्युमिनियम अथवा विद्युत अपघटनी अपचय द्वारा धातु में अपचयित किया जाता है। अगला देखिए, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम धातुओं को उनकी गलित क्लोराइड की विद्युत अपघटन द्वारा निष्कर्षित किया जाता है, जबकि एल्युमिनियम धातु को उसकी गलित ऑक्साइड को विद्युत अपघटन द्वारा निष-, निष्कर्षित करता है। अगला देखिए, गलित लवणों की विद्युत अपघटन के दौरान शुद्ध धातु कैथोड पर निक्षेपित होती है। अगला देखिए दोस्तों, संक्षारण, धातुओं की उनकी सतह पर वायु आर्द्रता के प्रभाव द्वारा नष्ट होना संरक्षण कहलाता है। लोहे में जंग लगना, तांबे की सतह पर हरे रंग की परत चढ़ाना और चांदी की वस्तुओं का काली हो जाना संरक्षण के उदाहरण हैं। लोहे में जंग लगने के लिए वायु में ऑक्सीजन और नमी दोनों की आवश्यकताएं होती है। लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। जंग लगने से लोहे का भार बढ़ जाता है और लोहे में जंग लगने से बना पदार्थ फेरिस ऑक्साइड होता है। जंग रहित लोहे बनने में प्रयुक्त धातु क्रोमियम है। पेंट करके तेल लगाकर, ग्रीस लगाकर, यसद यसद लेपन, क्रोमियम लेपन, एनोडीकरण या मिश्र धातु बनकर लोहे के जंग को लगने से बचाता है। अगला देखिए, तांबा वायु में उपस्थित आर्द्र हाइड्रो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अपक्रिया करता है। इसकी सतह से भूरे रंग की चमक धीरे धीरे खत्म हो जाती है तथा इस पर हरे रंग की परत चढ़ जाती है और यह हरा पदार्थ कार्बन कापर कार्बोनेट होता है। तांबे का शत्रु तत्व गंधक होता है। शरीर में तांबे की मात्रा बढ़ने पर विल्सन नामक रोग होता है। कैलोरीमीटर एवं तड़ित चालक तांबा का बना होता है। अगला देखिए, सोडियम। सोडियम क्या है? चीली समीटर, ट्रोना, बोरेक्स और साधारण नमक। एल्युमिनियम क्या होता है? बॉक्साइट होता है, कोरंडम होता है, फेल्सपार होता है, क्रायोलाइट होता है, एलुनाइट होता है और कॉलिन होता है। पोटेशियम देखिए क्या होता है? नाइटर होता है, कार्लेनाइट होता है। मैग्नीशियम क्या होता है? मैग्नेसाइट होता है, डोलोमाइट होता है, इप्सम लवण होता है और किसेराइट होता है, कॉर्नेराइट होता है। कैल्शियम देखिए क्या होता है? डोलोमाइट होता है और कैल्साइट होता है, जिप्सन होता है, फ्लोरोस्पार होता है, कैल्शियम मैग्नीशियम होता है, सिलिकेट या एस्बेस्टस होता है। और स्ट्रॉन्शियम क्या होता है? स्ट्रॉन्शियम और सिलेस्टाइट होता है। तांबा क्या देखिए क्यूप्राइट होता है, कॉपर ग्लास होता है, कॉपर पायराइट होता है। सिल्वर क्या होता है? रूबी सिल्वर होता है, पायरा पायरागायराइट होता है, हॉर्न सिल्वर होता है। सोना क्या होता है? काल्वेराइट, सिल्वेराइट। बेरियम क्या होता है? बेराइट होता है। जिंक क्या होता है? जिंक ब्लेड होता है, कैलेमाइन होता है, जिंकाइट होता है। पारा क्या होता है? सिनेबार होता है। टीन क्या होता है? केसीटेराइट होता है। लेड क्या होता है? गैलेना होता है। एंटीमनी क्या होता है? स्टीनबनाइट होता है। कैडमियम क्या होता है? ग्रीनोमाइट होता है। बिस्मथ क्या होता है? बिस्मुथाइट होता है। लोहा क्या होता है? Haematite, magnetite, limonite, siderite, iron pyrite और कैल्कोपायराइट। अगला देखिए कोबाल्ट क्या होता है? इस स्मेल्टाइट होता है। और निकिल क्या होता है? मिलेराइट होता है। क्रोनियम क्या होता है? क्रोमाइट होता है। मैग्नीज क्या होता है? पायरोलुसलाइट होता है। सिलोसिन होता है और कार्नेटाइट होता है। अगला देखिए, खुली वायु में खुली वायु में कुछ दिन छोड़ देने पर सिल्वर की वस्तुएं काली हो जाती है। सिल्वर का वायु में उपस्थित होकर सल्वर सल्फर के साथ अभिक्रिया करके सिल्वर सल्फाइड की परत बनने के कारण बनता है। धातु प्रदूषक क्या है? कुछ भारी धातुएं जलकर घुलकर उसमें प्रदूषित करती है, जैसे कैडमियम, लेड, पारा एवं एच जी गुर्दे नष्ट कर देते हैं। पीबी गुर्दे, जिगर, मस्तिष्क तथा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करती हैं। अगला देखिए, धातुओं से संबंधित विधि। धातुओं को राजा धातुओं को राजा सोना कहा जाता है। पृथ्वी के केंद्रीय भाग में सबसे अधिक निकिल पाया जाता है और दूसरे स्थान पर पाया जाने वाला धातु लोहा है। टंगस्टन का संकेत डब्लू होता है और भारत में टंगस्टन का उत्पादन राजस्थान देगना खान से होता है। टंगस्टन तंतु के उपचयन को रोकने के लिए बिजली के बल्ब से हवा निकाल दी जाती है। और जिरकोनियम धातु ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन दोनों में जलते हैं। और बेडीलाइट जिरकोनियम का अयस्क है और न्यूट्रॉनों को आवेशित करने पर गुणों के कारण जर्कोनियम, कैडमियम, बोरान और उपयोग नाभिकीय रिएक्टर में किया जाता है। बेराइल बेरिलियम धातु का मुख्य अयस्क है। फ्रांसियम रेडियो सक्रिय धातु है और स्टेनस सल्फाइड को मोसाइक गोल्ड कहते हैं और इसका प्रयोग पेंट पेंट के रूप में किया जाता है। टीन अपरूपता प्रदर्शित करते हैं। अगला देखिए, सोडियम धातु का संग्रह मिट्टी के तेल से करना चाहिए। सोडियम का प्रयोग परावर्तक लैंपों में किया जाता है जो सड़कों या पार्किंग में रोशनी के लिए लगाए जाते हैं। बिना बुझे चूने का रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्साइड है। सल क्रिया में पट्टियों के रूप में कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस जिप्सम से बनता है। एबेस्टस कैल्शियम मैग्नीशियम से बनती है। बेरियम हाइड्रोक्साइड बैरामाइट वाटर होता है। बेरियम सल्फेट का उपयोग बेरियम मील की रूप में उदर की यक्स रे में होता है। आतिशबाजी के दौरान रंग बेरियम की उपस्थिति के कारण तथा लाल चटक रंग स्ट्रांशियम की उपस्थिति के कारण उत्पन्न होता है। लिथियम सबसे हल्का धात्विक तत्व है, यह सबसे प्रबल अपचायक होता है। चांदी, सोना, तांबा, प्लेटिनम, बिस्मथ और अपने काम में अपक्रियाशीलता के कारण स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं। गोल्ड, प्लेटिनम, सिल्वर तथा मरकरी उत्कृष्ट है। धातुओं में सबसे अधिक आघात वर्ध सोना और चांदी होते हैं। पारा और लोहा विद्युत धा, विद्युत धारा के प्रवाह में अपेक्षाकृत अधिक प्रतिरोध उत्पन्न करती है। चांदी और तांबा विद्युत धारा का सर्वोत्तम चालक है। एल्युमिनियम का सर्वप्रथम पृथक्करण अठारह सौ सत्ताईस में हुआ था। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद।